हाई फ्रेंड जेहिन गुड आफ्टरनून अवाम वेलकम टू आल अफ यू वेलकम टू स्टेक गुरी जी इस वीडियो में हम लोग स्वास्त अभियंत्रण विभाग यानि पब्लिक हेल्थ इंजिनिर्ण डिपार्टमेंट गौर्रमेंट आप बिहार में जो वेकेंसी आई हैं उसी को डिटेल में डिसकस करेंगे जैसा कि आपको मैंने तीन दिन पहले भी इसका इंफॉर्मेशन दे दिया था कि जूनियर इंजिनियर सिविल की दोसो चौदा पुष्ट की एडविटाइजमेंट लोग स्वास्त अभियंत्रण विभाग में आने वाली है वही आप के साथ फुल डिटेल में डिसकस करेंगे फॉर्म बरने का प्रोसीजर दिखाएंगे आपको मैं दिखा दे रहा हूँ जैसे कि अपरने के प्रोसीजर में क्या एक्या अप्लोड करना है सब कुछ बताएंगे टोटल कम्प्लीन इंफोर्मेशन उसके साथ साथ आपको जो advertisement आया है Government of Bihar का official notification उससे पूरे details देंगे कि क्या क्या भरना है कौन कौन eligible है तो first time आप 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 वारी चैनल बे विजिट करना है तो चैनल को subscribe कर लीजिए आपसे नहीं तो miss हो सकता है कोई भी Government of Bihar जौब का update ठीक है तो जैसे start करते हैं तो सबसे पहले मैंने लोकस्वास अभियंत्र विभाग Bihar का press विगपती आपके साथ तीन दिन पहले share किया था जिसका response बहुत अच्छा है आप लोग ने बहुत support किया उसके लिए थेंक्यू अब आज आते हैं बिहार सरकार लोकस्वास अभियंत्र विभाग के advertisement पे सबसे पहले मैं आप बता दू आप भारत के किसी भी राज्य से हैं तो आप इस form के लिए eligible है ठीक है सेकेंड चीज आपकी उम्र 18 साल से 37 साल के बीच में होनी चाहिए और आपकी qualification डिप्लोमा इन सिविल इंजिनिंग होना चाहिए मिन सिविल इंजिनिंग में यदि आपने डिप्लोमा किया है तीन वर्षी तो आप इस form के लिए eligible है इस form की कोई fees नहीं है form बिल्कुल free of cost है 15 जनवरी 2019 यानि आज के दिन से form start है और 31 जनवरी 2019 तक आपको form apply कर देना है साम 5 बजे तक बाकी सारी detail जैसे जैसे mention है detail में बताएंगे और एक importance जी जो बिहार पॉल टेकनिक के student है बिहार government पॉल टेकनिक के उनको 40% आरच्छड मिला है लोकस्वास्थ अभियंत्र बिभाग में तो जा factor PDF के बारे में बताएंगे सारी चीज डिटेल में बताएंगे कि लोकस्वास्थ अभियंत्र बिभाग में अंतरगर जो कनी अभियंत्य अशनी के इस्थाई रिक्त बदो पर विज्यापन है तो आईए शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं बता दू disagreed 1014 पोश्ट है, उसमें आनारच्षित 118 पोश्ट है, जिसमें 34 seat महिलाओं के लिए आरच्षित है अत्याद पिछड़ा वर्क और पिछड़ा वर्क में 41 seat और 47 seat जिसमें 12 प्लस 8 seat महिलाओं के लिए है उसके बाद अब बिहार के सरकारी पॉल्टेक्निक संस्थाओं की बात कर लेते हैं जिसमें कि असेनिक डिपलोमा धारी उमिदवारों को 40 परसीज़त कोटी बार आरचण मिलेगा जिसमें कुल सीटों की संख्या 85 है अना रचित 47 है अत्यंद पिछड़ावर का 16 और पिछड़ावर के 19 तो ये महिलाओं को इसमें सीट आरचण मिला है जो हमारे भाई दिव्यांग भाईयों है उनको भी आरचण मिला हुआ है पद की संख्या दिर्ष्टी दिव्यांग में दो जो भी केटेगरी है आपको इसका सर्टिफिकेट भी लगाना है ठीक है और एक इंपॉर्टेंट जी हाँ ठीक जो राज्य सरकार के सुरतंतरता सेनानी के पोता पोती नाती नतनी उनको भी आरचण मिलेगा ठीक है कुल पांच रिक्तियां बनती है इनकी इनके लिए इनका सर्टिफिकेट लगेगा ठीक है यही चीज़ आपसे सेर करना है रोस्टर में यह चीज मेंशन है कि जो राज्य सरकार के सुरतंतरता सेनानी है उनके पोता पोती नाती नतनी को पांच सीटो पर आरचण मिला है ठीक है कुल पांच रिक्तियां बनती है इनकी रोस्टर में लिखा था तो जैसे कि मैंने बतायता है कि भारत सरकार का नागरिक हो सैचित योगिता में डिप्लोम बसरते की उक्त डिम्ड यूश्टी को असैनिक अभियंदर में डिप्लोमा पाठकरम करने के लिए विस्व विद्याले अनुदार आयो की सुकृती प्राप्त हो। यदि वो डिम्ड यूश्टी जो यूजीसी के अंदरगात आती है। पिछडा वर्ग और अतेंथी पिछडा वर्ग के के लिए 18 साल से 40 साल और महिलाओं के लिए 40 साल ठीक है। उसके बाल SC और ST के लिए 18 साल से 42 साल का कोई अभियारती है तो इस फॉर्म को अपलाई कर सकता है। तो शमान प्रशाशन विभाग के संकल्ब बाशट 5.1.2007 के आलोग में निशुक्त को उत्युक्त उम्र सीमा में 10 साल की छूट का अनुमान है। यदि आपका लोक स्वास्त अभियंत्र विभाग में सेलेक्शन होता है, मिन्स समविदा पर आपकी चैन होता है, तो आपको इसमें 27,000 रुपे प्रती महा विभाग द्वारा दिया जाएगा। यह 27,000 रुपे आपको मिलेंगा, यदि फ्यूचर में आप पर्मानेंट हो जाते हैं, तो आपका इंक्रिमेंट होगा, जैसे कि गवर्मेंट बिहार का बिहार सरकार का जो भी प्रोसीजर होगा, उसके हिसाब से आपका इंक्रिमेंट होगा, तो आपकी जो भी आगे final update हम आपको दे देंगे, क्योंकि बिहार में form में PDF आते रहते हैं, उनके जो conditions होते हैं, वो आपको conditions की information दे देंगे, कि contract से अगर पर्मानेंट हो रहा है, तो उसका information भी आपको प्रवाइड कर देंगे, ठीक है, उसके बाद इनकी कुछ सरते हैं, मिन्स Towns and Conditions जिसको कहते हैं कि समविदा के आधार पर नियोजन अधिक्तम एक वर्ज के लिए किया जाएगा, ऐसे नियोजन कनी अभियंता सरकारी सेवक नहीं माने जाएंगे, और सरकारी सेवा को अनुमाने किसी भी सुपधा के हगदार भी नहीं होंगे, समविदा के आधार पर नियोजन के बाद सर भी सरकारी सुविधा के हगदार नहीं होंगे नहीं आप सरकार के ऊपर ये बोल पाएंगे कोई दावा नहीं कर सकते कि हमको पर्मेनेट कीजिए वो कर देते हैं वो अलग चीज है यती समिधा की अवधी समाप्त हो जाए तो उसके पूर विस्तार नहीं होंगे ऐसी न्यूकती स्वता समाप्त कर दी जाएंगी इस हेतु कोई आदेश निर्गत किया जाना अपेचित नहीं होगा तो ये साब पॉइंट्स है आप पढ़ लीजेगा इन सभी का जो पीडियाफ है वो हमारे टेलिग्राम ग्रूप में अवलेवल है आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप जोइन कर लिजे डिप्रिक्शन बॉक्स में लिंक दिया है वहाँ से आपको ये पीडियाफ मिल जाएगा आपको बहुत हैट्फूल होगा वहाँ पे और भी प्रवाइड की जाती है किताबों का पीडियाफ है फ्री में वहाँ आप एवलेवल कराया जाता है ठीक है और आप वहाँ पे चैट भी कर सकते हैं अपनी को पूछ भी सकते हैं ठीक है नेक्स्ट बात कर लेते हैं कनी अभियंता आप सैनिक पद के लिए अभियार्थी केवल एक ही बार आवेदन दे सकता है एक अभियार्थी से केवल एक ही आवेदन सीवकार होगा एक से ज़्यादा आवेदन किये जाने पर अभियार्थी का जो आवेदन रद दमाना जाएगा ठीक है तो इसका ध्यान दीजिए इन्होंने इसको बोल्टिकर के लिखा है कि कनिय जो एक अप्यार्थी केवल एक ही बार आविदन कर सकता है सम्वीदा पर नियोजन कर्मियों के विरुद्ध सम्वीदा सर्तों के उलंगन के आरोप में शम्यक कारवाई के लिए लोकस्वास अभियंतर विभाग सच्मः प्रदिकार रखेगा और जो आपका सेलेक्शन प्रोसीजर होगा मिन्स आपने लोकस्वास अभियंतर विभाग का फॉर्म भरा तो आपको फॉर्म तो आपने अप्लाई कर दिया selection कैसे होगा तो selection आपका mega suji के अलहार पे होगा means ये vacancy में कोई exam नहीं होगा ये merit base vacancy है जैसा कि आपको पता भी होगा बिहार में 90% vacancy merit base करा जेते हैं सम्विदा वाली ठीक है तो कनिय अभियंता अशायनिक slash यांतरिकी के भरती के संबन्द में अधी सूचना बिहार लोगस्वास अभियंतर विभाग अवर वहनता तो इसमें आपकी जो diploma में जितने marks पाए हैं उसके 75% अंक आपको इसमें जोड़े जाएंगे ठीक है इट मेंज जो अभी आपके marks हैं उसको 0.75 से marks मान लेते हैं कि आपका बिहार में 75% अंक है या 80% अंक है 80% अंक है आपका बिहार में तो या फिर कहीं भी किसी भी राजे से हैं तो उस 80 को आप 0.75 से multiply कर दिजिए तो उसको 0.75 से multiply कर देंगे वो आपकी आजायागी grade point मिन्स इस form भरने के लिए वो grade point equivalent percentage का formula हो गया और बाकी जो 25 क्योंकि 75 plus 25 दो डम्स में है तो बाकी जो 25 है वो आपको यदि आपने बिहार सरकार के अधीन उपकरम, निगम, निकाय, प्रधिकार और शौसासी निकाय में समविदा के आधार पर कनी अभियंता अश्यानी के पदबर कार करने का अनभौ रखते है ठीक है तो आपको कार करने का अनभौ रखते है तो आपको प्रती वर्स 5 अंक दिये जाएंगे जिसमें जो अधिक्तम सीमा होगी 25 अंक होगे जैसे किसी वर्स के अंस में गणना किये जैसे आपने देड़ साल काम किया है तो 365 से गणना कर देंगे उसको डिवाइड करके आपको नमबर दे देंगे जैसे देड़ साल किया है तो 7.5 मांक दे दिये 5 साल आपने किया है तो आपको 25 में 25 मिल जाएंगे इस हेतु पॉइंट की गणना है मिन्स अनुभव प्राप्त वर्सों की संख्या इंटू 5 एक इंपोर्टेंट नोट भी है जो आपके साथ मैं सेयर करना चाऊँगा अब भ्यारतियों को निर्देश दिया जाता है कि कोई भी फरजी जाली प्रमाड पत्र के आधार पर उक्त आवेदन नहीं भरेगा अन्यता किसी भी अस्थर पर परमाड पत्र फरजी पाए जाने पर उसकी अभ्यारता रद्द की जाएगी और उसके विरुद्ध कानूनी करवाई की जाएगी जैसा कि आपको पिछले बार जो फर्म फिल कराएगा था पंचायती राज विभाग में उसमें बहुत सी इनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी इसलिए उन्होंने इस बार ये पॉइंट में में इंसन कर दी है तो ये आवेदन का फॉर्म आज से ही श्टार्ट है 15.1.2019, 31.2019 तो इसको ज़्यादा ज़्यादे अपने वाट्सप ग्रूप में सेर कीज़े फ्रेंड्स ठीक है और इसको जो विज्यापन का दिया है तो अब आपसे बात कर लेते हैं ओफिशल वेब्साइट पर आजाते हैं ठीक है तो सबसे पहले आपको ऑनलाइन एफ्लिकेशन फिल करना है ऑनलाइन एफ्लिकेशन जब आप फिल कर देंगे तो इडिट पर्सनल डिटेल आएगा प्रिंट आउट आएगा और अप्लोड तो अप्लोड डॉकुमेंट में पता तूँ क्या क्या आपके पास होना चाँए तो सबसे पहले जैसे जैसे रेइस्टेशन करते जाएंगे आपका तीक लगता जाएगा बेसीक रेजिस्टेशन करेंगे इसमें टीक लग जाएगा है अप सिब आपको एपने किया है करना है एक बार रीचेक करना है हम मैं आपको बता देता हूँ कौन कॉनध को Upload करना है और अपलोड करने के बाद आपको व्यू करके एक बार देख लिना है जैसे कि matriculation का certificate होगया आपका diploma का certificate हो कास certificate residential certificate experience certificate freedom fighter certificate यदि आप applicable है तो और जो physical handicap वाले भाई लोग हैं उनके लिए भी certificate लगेगा वो भी लगाते हैं कोई भी queries हो आप comment कीजिए वीडियो को like कीजिए friends के साथ share कीजिए friends ओके thank you wish you a best of luck thank you friends